आज हमारे साथ बॉलिवुड के ऐसे एक्टर मौझूद हैं जिन्होंने अपनी एक्टिंग से सबको डराया भी है और सबको एंटर्टेन भी किया है हम बात कर रहे हैं बॉलिवुड के फेमस एक्टर मुकेश रिशी की जो आज लखनों में मौझूद है सबसे पहले तो आपका आर नाइन टीबी में बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले तो पूरे लखनों को नमशकार और अदाब कहूंगा सर आज आप जशने आजादी के कारिकरम में पहुंचे हैं क्या कहना चाहेंगे सर मुझे खुशी है मुझे मेरे मितर मारूफ साब जो है उन्होंने जब वो इस बात का दिकर किया कि इस तरह का फंक्शन और्गनाईज होता है तो मुझे अच्छा लगा यह सुनके क्योंकि इस तरह की चीज़ें पसंद करता हूं मैं भी यहां लोग आते हैं और ऐसे मौके के ओपर जब आजादी की बात हो तो हिस्सा बनने में मुझे खुशी है सकती और लखनाउम है में शार्ट पहली बारी आ रहीए मैं अया निक भी तो दोनों काम हो गए आजादी की दिन भी है और पहली बार भी आरा हूं मैं यहां वे आप मौझूद हैं लखनो पहुंचे हैं कहां गूमने का प्लान है और क्या खरीदने का प्लान है लखनो की एक खास बात है की एक पूजिशन है उसका एक रहन साहन है जो जतने बह अंदोस्तान के लोग जो इन चीजों को समझते हैं उनके दिल में पता है जिस तरह हमारे के यूर्ड सिटीज हैं लखनौ एक खास जगह है खास इसका तरीका है तो कहानियों में बहुत देखा है फिल्म में बहुत देखा है बहुत सा राया है उस वक्त का जो स्टाइल हुआ करता है तो मुझे कुमार साहब की आरजू जैसी फिल्म में यहां शूट ही तो खुशी है ऐसी नगरी में आके और आज भी मैं कुछ जो अभी गाड़ी से आया तो ऐसा लग रहा है कि काफी चीजें वैसी की वैसी हैं जैसे पुराना शहर देखा मैं आपने अपना करियर जो है वो मॉडलिं जो भाव चल रहे होते हैं वो ही भाव फेस पे लाना थोड़ा साथी एजी रहता है और जो मुझ में अंदर चल रहा था तो मैंने उसी तरह की चीज़ों को फालो किया अब बहुत शुक्रिया मुकेश जी आना टीवी से बात करने के लिए तैंक्यू सो मच आप सबको भी जो लोग देख रहे हैं इस इंट्रिव्यू को बहुत बहुत शुक्रिया और लखनाओ को फिर से एक प्यार बड़ा आवाब तो हमारे साथ थे जिंदा दे लेक्टर मुकेश रिशी जी जिनका साफ तौर पर कहना यह है कि मैं जो काम करता हूँ दिल से करता हूँ रहमेशा दर्शकों के लिए ही करता हूँ संदीप खे केमरा पसंप्रियाश के साथ आर नाइट टीवी लखनाओ का